पचास ग्राम का दाम तीन रुपया है, ठीक है?
हाँ।
तो हमको तीन के जी का कितना मिलेगा? तीन के जी का पचास ग्राम का दाम तीन रुपया, तो तीन के जी का दाम कितना होगा?
पचास ग्राम का तीन रुपये है। पैसा आती है एक सौ अस्सी रुपये।
एक सवाल है, मैथ से है, हैं? बीस रुपये के जी कोई भी सामान मिल रहा है तो सौ ग्राम के कितना दाम होगा?
बीस रुपये का एक के जी मिल रहा है तो सौ रुपये का कितना दाम हो गया तो दो रुपया।
हाँ हाँ, सौ ग्राम दो रुपया। है तुम्हारे से। सबसे पहले ये बताओ कि भारत के राष्ट्रपति कौन है?
रामनाथ कोविंद जी।
अच्छा, राम बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ, हम्म
सोच होगा उसका तभी भी बदलाव होगा। अगर अंदर से सोच नहीं होगा तो सो होगा नहीं। पहले से उसको सोचना चाहिए, उसका लगन होना चाहिए, तब उसके मेहनत से सफलता।
हम्म हम्म
हमको भी खुशी मिलती थी कि मेरा बेटा आगे जाकर कुछ कर पाएगा।
हम्म। हर्ष को दिखलाने से क्या समाज में बदलाव हुआ और साथ ही साथ आसपास के पंचायत में क्या बदलाव हुआ, वो मैं आज आपको दिखलाने वाला हूँ। अभी मेरे साथ हर्ष के पिताजी हैं और उनकी माँ है, ये भी है, दोनों साथ में है और साथ में हर्ष है। और आज मैं आप लोग को यही बतलाने वाला हूँ, यही दिखलाने वाला हूँ कि एक छोटा सा हर्ष जो सिक्स क्लास में पढ़ता है और आठवें क्लास तक के बच्चे को पढ़ाता है, तो इसको दिखला इसको दिखलाने से क्या बदलाव हुआ है वह मैं आप लोग को दिखलाऊंगा। और साथ ही साथ अभी इनके साथ माता पिता हैं, इनसे भी जानेंगे। सर बहुत बहुत स्वागत है आपको CKTV में एक बार फिर से, और आपको भी मैम।
नमस्कार सर।
हाँ नमस्कार।
इनकी माँ जो है आंगनबाड़ी सेविका है और आंगनबाड़ी में पढ़ाती हैं, बच्चों को पढ़ाती हैं। अभी मैं इन्हीं के घर पर आया हुआ हूँ और इनसे जानूंगा हर्ष। तो हर्ष जो है सिक्स क्लास में पढ़ता है। तो सर आप बताइए, सबसे पहले तो आप ये बताइए कि हर्ष को जो मैंने दिखलाया था तो बहुत सारे लोगों को कमेंट भी आया था कि ये सब क्यों दिखलाते हो, दिखलाने से क्या मिलता है, क्या फ़ायदा होता है। आप बताइए कि दिखलाने के बाद क्या बदलाव हुआ वो बताइए। आप छोड़ दीजिए, हाँ बोलिए।
सर मैं सर मैं ये बताना चाहूँगा कि जब शुरू में फेसबुक पे लाइव पढ़ा रहा था तो उसका देख के ये तो नहीं है कि sonu के देख के पढ़ा रहा है।
हम्म हम्म हम्म
आज से चार पाँच महीना पहले से ये पढ़ा रहा है। आप harsh ki duniya वीडियो में देख सकते हैं या सरबिन सिंह के फेसबुक पे जाके आप देख सकते हैं कि फेसबुक पे ये लाइव पढ़ाया है, न कि ये sonu के।
हम्म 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 एक चीज़ एक चीज़ और मैं एक चीज़ और मैं बता देता हूँ कि लोग ये भी बोल रहे हैं कि sonu से क्यों कंपैरिजन कर रहे हो, sonu के क्यों बात कर रहे हो, sonu से इसका क्या ताल्लुक है। मैं बता दूं कि sonu का सोशल मीडिया पर कोई नाम नहीं था, उससे पहले इसके चैनल पर harsh ki duniya पर बाईस हज़ार सब्सक्राइबर भी था, लेकिन आज है पच्चीस हज़ार से प्लस है। तो जब sonu सोशल मीडिया पर आया भी नहीं था तब इसका यूट्यूब चैनल पर बाईस हज़ार प्लस सब्सक्राइबर था, आज भी बाईस हज़ार से कितना सब्सक्राइबर बढ़ा हुआ है। और हमेशा पढ़ाता है, बीच में मोबाइल टूट जाना के कारण, मोबाइल टूटने के टूट गया तो फिर ये कुछ दिन तक डिस्टर्ब रहा और उम्मीद करता हूँ कि अब मोबाइल खरीदाएगा इसको और आगे भी पढ़ाएगा।
हाँ टूट गया है। हाँ।
तो आप बताइए कि आप बताइए।
मैं मैं ये बता देना चाहता हूँ कि जब लॉकडाउन लगा था तो मोदी जी ने एक सीरियल चलाया था रामायण, आदमियों को घर में रहने के लिए, बच्चों को देखने के लिए, मनोरंजन के लिए।
हम्म हाँ। हम्म। हम्म।
तो जब रामायण चल रहा था तब हमारा बेटा फेसबुक पे लाइव पढ़ा रहा था।
हम्म। हम्म।
ये सबसे बड़ी बात है कि कोई रामायण सीरियल दिखा रहा है बच्चों को घर में रहने के लिए, लेकिन शिक्षा का अलग जगह रहा था।
हम्म। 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 हम्म।
आ, हमें ये नहीं पता था कि हमारा बेटा इतना वायरल हो जाएगा।
हम्म।
आ, वायरल होने के लिए पढ़ा रहा है।
हम्म। हम्म।
हम तो हमें हमारा तो ये सोचता कि हमारा बच्चा आगे बढ़ रहा है, आगे कर रहा है।
हम्म। हम्म।
आ, मेरा जब ये सोच कब आया, जब हमारे ही प्रखंड के एक सिसौना पंचायत के टीचर जो मुखिया बने हैं, इसका फेसबुक लाइव देख के वो भी फेसबुक लाइव पढ़ाने लगे और उनके कई बच्चे फेसबुक लाइव पढ़ाने लगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये देख के हमें लगा कि नहीं, जो हर्ष कर रहा है वो बहुत आगे जाएगा, आ इसका एक ये जागरूकता पूरे bihar का पूरे भारत में फैलेगा।
हम्म। हम्म।
आ, आ सभी लड़के फेसबुक का और मोबाइल का दुरुपयोग ना करके उपयोग करेंगे।
हम्म।
हाँ, आज ये हमें सफलता मिल रहा है, हमें खुशी हो रही है। कई लोगों का फ़ोन आया, विधायक जी का भी फ़ोन आया। विधायक जी sonu से पहले हमारे विद्यालय में आए थे, इसको सम्मानित किए हैं।
हम्म। हम्म।
हमारे यहाँ के विधायक सुधाकर सिंह ने इनको सम्मानित किया है।
अच्छा, अच्छा। हाँ। हम्म।
हमारे अ, स्कूल के प्रधानाचार्य ने इनको सम्मानित किया है।
हम्म।
अगल बगल में एक आध दो प्रोग्राम हुआ है, सावित्री बाई फूले, ये सब में इसको सम्मानित किया गया है कि जो लड़का फेसबुक पढ़ाता है, ये भाषण भी दिया है, बोला भी है, मोटिवेशनल भी वीडियो ये बोलता है, लोगों को जागरूक करता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो यही हमारी बड़ी उपलब्धि है, पैसा कमाना कोई बड़ी बात नहीं।
एक चीज़ और, जब हमने वीडियो बनाया था, मेरा वीडियो बन देखने के बाद, मेरा वीडियो चलने के बाद, उसके बाद क्या हुआ था?
आपका वीडियो चलने के बाद तो पूरे हमारे प्रखंड में, पंचायत में, जिला में लहर सी दौड़ गई कि हर बच्चों को हर्ष जैसा बनना चाहिए, हर्ष जैसा पढ़ाना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
और स्कूल में भी सुधार होने लगा, मुखिया जी लोगों में सुधार होने लगा कि सिसौड़ा पंचायत के मुखिया एक हर्ष का वीडियो देख के ऐसे हो गए, आ, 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 अपने पंचायत में ये जागरूकता कर दिए, तो हर मुखिया को ये करना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
सौका पंचायत के मुखिया मनोज राम ने भी यही काम करने लगे, हमारे ही पंचायत के भी मुखिया ये काम करने लगे, तो हमें खुशी हो रही है।
हम्म। हम्म।
बीडीसी लोग कर रहे हैं, सरपंच कर रहे हैं, अब एक शिक्षा का जागरूकता फैल रहा है पूरे bihar में।
हम्म। हम्म। और आप ये भी बता रहे थे कि जितने भी इसके अ, सरकारी स्कूल के टीचर थे, अ, स्कूल के शिक्षक थे, वो अपने स्कूल में बदलाव करने लगे थे।
हाँ, हमें एक दिन बुलाया गया स्कूल में, अब बोला कि कहा गया कि आपका लड़का तो पूरे bihar में ऐसे कर दिया है, वो हमारे स्कूल का, हमारे गांव का नाम रोशन कर दिया है।
हम्म। हम्म।
डीओ का फ़ोन है, प्रधानाध्यापक जी बोले ये बहुत अच्छी बात है, तो हम लोग कोशिश करेंगे कि हर्ष जैसा और बच्चा पैदा हो और हमारे स्कूल से निकले।
हम्म। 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 हम्म।
हमारी यही तमन्ना है कि हमारे स्कूल से, हमारे प्रखंड से, हमारे अभी प्रखंड में राष्ट्रपति पदक पुरस्कार हरिदास शर्मा जी हैं।
हम्म। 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 हम्म।
ये हर्ष हमें उस दिन खुशी मिली कि हमें बताया नहीं, यहाँ से एक सरपंच जी हैं, उनको पकड़ा कि चाचा जी चलो हमें हरिदास शर्मा से मिला दो, हाँ, तो मिल के आया तो हमें उससे पहले हमसे पूछ रहा था कि राष्ट्रपति पुरस्कार मम्मी पापा कैसे मिलता है, तो हमने कहा उसके लिए बहुत मेहनत करना पड़ता है तब मिलता है, ऐसे नहीं मिल जाता है।
हम्म। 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 हम्म।
हर टीचर को नहीं मिल जाता है, जो टीचर बहुत बढ़िया अनुभवी बढ़िया पढ़ाता है उसको मिलता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब बस एक दिन उठ पकड़ा सरपंच जी को और चला गया।
क्या बात है।
और वहाँ जाने के बाद उनके स्कूल में पढ़ाया है, वो वीडियो harsh ki duniya channel में आप देख सकते हैं, देख सकते हैं।
हाँ। हाँ, हम मैंने देखा है, मैंने देखा हूँ, जाते हुए सेल्फी लेते हुए गए।
तो इसका ये देखिए कि कितना लगन है कि इसको ये सोच है कि हमें उनको हर राष्ट्रपति पुरस्कार मिल गया तो हमको क्यों नहीं मिलेगा।
हम्म, चलिए आपसे
हमको अब लग रहा है कि इसका सोच अच्छा है।
हम्म, अच्छा है। अब हर्ष की माँ से जानते हैं और कहीं ना कहीं इनका बहुत बड़ा योगदान है हर्ष को यहाँ तक लाने में, क्योंकि हर्ष दिन भर गेम खेलते रहता था तो इन्हीं के डांट की वजह से इनसे जानते हैं कैसे हर्ष को आप आगे बढ़ाई, कैसे इसको मोटिवेट किए।
सर इतनी तो मतलब इनका बचपन से ही लक्ष्य था। जब छोटे थे तो ये बुक लेकर हमके हमको आगे पीछे घूमते रहता है कि नहीं मम्मी ये बताओ वो बताओ।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमको भी खुशी मिलती थी कि मेरा बात बेटा आगे जाकर कुछ कर पाएगा।
हम्म। हम्म।
बहुत मतलब पहले से ही इनका लगन था और आज भी है, पूरा मतलब विश्वास है कि ये कुछ कर पाएगा और इनमें शिक्षा में मतलब कोई ये नहीं है, बेटा अच्छा है।
हम्म। हम्म। कमी नहीं। हम्म।
हाँ।
अभी तो कुछ किया ही नहीं, अभी तो बाकी बाकी अभी बहुत कुछ करना बाकी है।
तो सर कोई लगन होता है, जब सोच होगा उसका तभी भी बदलाव होगा।
हम्म। बिल्कुल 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 हाँ।
अगर भी अंदर से सोच नहीं होगा तो सो होगा नहीं।
हाँ। हम्म।
पहले से उसको सोचना चाहिए, उसका लगन होना चाहिए, तब उसके मेहनत से सफलता मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म, हर्ष ये बता रहा था कि हम दिन भर मोबाइल चलाते रहते थे, गेम खेलते रहते थे, तो आपने इनको डांट लगाई थी, हैं?
हाँ सर।
हाँ।
जब लॉकडाउन मतलब इससे पहले हम लोग इनका मतलब सोचे कि हम तो आंगनबाड़ी सेविका हैं तो हम यहाँ से मतलब सेंटर छोड़कर बच्चे को पढ़ाने कहीं बाहर जा नहीं सकते हैं।
हाँ। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
तो हम सोचे कि मतलब सोचो इतना शिक्षा है तो कहीं आगे बढ़ाया जाए।
हम्म, बिल्कुल।
इनको पटना बिहटा में इनको जाकर इंटरव्यू भी दिलवाए थे।
अच्छा।
इंटरव्यू में वहाँ निकल गया, वहाँ से टीचर लोग फ़ोन करने लगे कि एडमिशन करवा दीजिए।
हाँ।
तो 22 को एडमिशन करवा, 22 मार्च को 2019 में एडमिशन करवाने जाना था।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ। हम्म।
तले बीस को, अब बाईस को लॉकडाउन लगने वाला था, तो हम लोग रुक गए कि हो सकता है लग जाएगा तो फिर नहीं हो पाएगी पढ़ाई, तो फिर पैसा बर्बाद हो जाएगा, तो ये नहीं गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम सोचे कि सारा मेहनत अब तो बचपन का सब बेकार हो जाएगा, मतलब ये पढ़ नहीं पाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
देखते देखते दो साल दिन बीत गया। तो हम सोचे कि जब मोबाइल पर ये सब सारा चीज़ देख रहे हैं, गलती गलती ये सब मतलब रास्ता पर जाएंगे, सारा मेहनत बेकार हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो कुछ शिक्षा को देखिए, शिक्षा को आगे बढ़ाइए।
हम्म। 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 हम्म।
तो वही अपना शुरू किया, पढ़ने लगा, पढ़ाने लगा, जो वीडियो देखने लगा, जीके उके सब पढ़ते रहा, पढ़ाते रहा।
हम्म। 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 हम्म।
हाँ, और पढ़े से ही करते आ रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ।
बताइए। देखिए एक फटकार डांट के कारण ये जो है इनका आगे की ओर ज़िंदगी बदल गया। और साथ ही साथ अब क्या है कि अब इनके वजह से इनके पंचायत में बदलाव हो रहा है, इनके प्रखंड में बदलाव हो रहा है। प्रखंड क्या, पूरे bihar में ये नया नया अपना फार्मूला अपना है और अपने शिक्षा के माध्यम से लोगों को जागरूक कर रहे हैं।
सर ये भी सुनने को मिलता है कि वीडियो क्यों वायरल करते हैं।
और
हम कहें कि सर हम वायरल पैसे के लिए नहीं कर रहे हैं कि हमारा सब्सक्राइबर बने, हम बच्चे को दिखाए, बच्चों को प्रेरित करें कि ये बच्चा ऐसा करता है तो आपको भी उतना करना पड़ेगा।
हम्म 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 हम्म
उस वो बात को सुनकर बहुत हम लोग बी एल ओ में भी काम करते हैं, तो बी एल ओ में टीचर लोग हैं, तो वो लोग बोले कि नहीं रेखा जी आप ठीक कह रही हैं, आ, हम नहीं देखेंगे तो नहीं देखेंगे, मतलब बच्चे लोग देखेंगे ना तो कुछ बच्चा बच्चा से सीख पाएगा कि नहीं वो कुछ कर सकता है तो हम भी कुछ कर पाएंगे, इसीलिए ये सब काम किया सर।
हम्म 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 क्या बात है। तो ये हुआ। हर्ष से जान लेते हैं। अब हर्ष कुछ कहना चाहते हो, एक क्वेश्चन है तुम्हारे से, क्वेश्चन के सवाल के जवाब दे देना, ठीक है ना।
हाँ।
सबसे पहले ये बताओ कि भारत के राष्ट्रपति कौन है?
रामनाथ कोविंद जी।
अच्छा, रामनाथ कोविंद। देखे हो फोटो में?
हाँ देते हैं।
अच्छा, एक सवाल है मैथ से है, हैं? बीस रुपये के जी कोई भी सामान मिल रहा है तो सौ ग्राम के कितना दाम होगा?
बीस रुपये का एक के जी मिल रहा है तो सौ रुपये का कितना दाम हो गया तो दो रुपया।
हाँ हाँ, सौ ग्राम दो रुपया।
हाँ।
क्या बात है, बहुत बढ़िया। अच्छा, पचास ग्राम का दाम तीन रुपया है, ठीक है, तो हमको तीन के जी का कितना मिलेगा?
हाँ।
तीन के जी का पचास ग्राम का दाम तीन रुपया, तो तीन के जी का दाम कितना होगा?
पचास ग्राम का तीन रुपया है।
हम्म
साठ रुपया साठ या एक सौ अस्सी रुपया।
हम्म क्या बात है, बहुत बढ़िया।
हम्म।
एक के जी का दाम साठ रुपया हो गया और तीन के जी का दाम हम्म एक सौ अस्सी।
तीन के जी एक सौ अस्सी।
बहुत बढ़िया। तो देखिए, एक सवाल भी इन सब किया और उम्मीद है कि आप लोग भी समझ रहे होंगे कि कितना टैलेंटेड है। ऐसे ही नहीं सिक्स क्लास में पढ़ता और एट क्लास तक के पढ़ाता है। सच में ये छोटा खान सर इसको लोग बुलाते हैं गांव में। और जाते जाते दर्शकों को क्या कुछ कहना चाहते हैं, आप ही बोलिए। हम्म हाँ।
सर सर यही हम कहेंगे कि हमारा यही विनती है कि सब अपने बच्चे पर मतलब इतना नज़र रखे कि बिना शिक्षा के कोई हो नहीं पाएगा कुछ काम, और berojgari बढ़ती जाती है, तो हम लोग को शिक्षा आगे बढ़ाएंगे तभी हम कुछ कर पाएंगे।
हम्म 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 हम्म
और मेरा बेटा और जैसे सारा बच्चे शिक्षा के नीति पर आगे बढ़े।
हम्म हम्म एक सवाल और है, आप आंगनबाड़ी सेविका हैं और आंगनबाड़ी में बच्चे को पढ़ाती हैं, तो क्या जैसे आप अपने बच्चे को पढ़ा रही हैं वैसे आप अपने गांव के बच्चे को पढ़ाती हैं?
हाँ, हम यही कहना चाहेंगे। हाँ सर, हम जब सोचते हैं कि जब चार घंटा ड्यूटी देना ही है तो व्यर्थ समय क्यों बिताए।
हाँ। हम्म हम्म
व्यर्थ समय बिताने से ऊपर से हमको भी पाप भुगतना पड़ेगा, क्योंकि अपने बेटा को शिक्षा दे और दूसरे को बेटा को नाजायज़ फ़ायदा करे तो वो हमको नहीं, हम उनको अथु समझते हैं।
हम्म आप कहाँ तक पढ़ाई लिखाई किए हैं?
हम एम ए किए हैं सर।
क्या बात है, देखिए ये पढ़ी लिखी व्यक्ति का ही ये सोच है। आप क्या कुछ करना चाह रहे थे?
मेरा यही कहना है कि हमारे जितने bihar के लोग sonu और हर्ष का चैनल देख के कितने लोग नकारात्मक सोच रखते हैं।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
sonu भी अच्छा लड़का है।
हम्म। sonu तो बहुत अच्छा लड़का है, वो सिस्टम से लड़ा है, सिस्टम से लड़ाई किया है sonu.
मीडिया हाँ हाँ मीडिया से हमारा यही गुजारिश है कि sonu का नकारात्मक चीज़ ना दिखाएं, सकारात्मक चीज़ दिखाएं, नहीं है, क्योंकि एक छोटा बच्चा को आप नकारात्मक दिखाइएगा तो दूसरे लाइन में चला जाएगा।
हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
इसलिए आप सकारात्मक चीज़ दिखाने का काम करें।
हम्म।
sonu बहुत अच्छा लड़का है।
हम्म।
sonu का दिन है कि यही शिक्षा का जागरूकता bihar में फैल गया।
हम्म।
sonu हर्ष जैसे और कितने बच्चे टैलेंट होंगे, जागरूक होंगे कि हमारे गांव में मुख्यमंत्री आएंगे तो हम उनसे मिलके अपनी बात रखेंगे।
हम्म। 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 क्या बात है, बहुत बढ़िया बात बोले हैं। और हाँ।
सर एक बात और है कि मतलब हर्ष का और sonu का दोनों का रास्ता एक ही है, केवल शिक्षा।
हाँ। हम्म।
लेकिन वो अपनी गरीबी रेखा के चलते वो अपनी मतलब सोचे कि जब हमको शिक्षा नहीं मिल पाती है अपने माता पिता से तो हम सरकार से हाथ जोड़ेंगे, कुछ कहेंगे, कह चाहेंगे तो हमारे ऐसे सारे बच्चे को शिक्षा मिल जाएगी।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन हम सोचे कि अगर सरकार एक एक बच्चा पर इतना ध्यान दे तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो क्यों नहीं अपने बेटे को ही शिक्षा पर ले जाए, इससे बच्चा प्रेरित होकर कुछ देखकर अपना कर सकेगा।
हम्म। हम्म। अच्छा अच्छा, क्या बात है। देखिए ये, हाँ आप कुछ कहना चाह रहे थे ये?
हाँ जी सर, सर आपका CKTV में नमस्कार।
हाँ। हाँ हाँ।
और जो लोग, यही मैं कहना चाहता हूँ कि लोग सरकारी स्कूल को बदनाम करते हैं कि हमारा लड़का गया और सरकारी में पढ़कर नहीं आया।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ।
तो हम कहते हैं कि जब सरकारी में बच्चा गया तो मास्टर ने ताश दिया तो बच्चा आया घर पे तो उसे पूछना चाहिए कि हाँ बेटा आपको क्या मिला।
हम्म। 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 हम्म।
हम्म?
हम्म।
तो लोग अपने काम में व्यस्त हो जाते हैं, बच्चा से नहीं उससे पूछते हैं।
हम्म। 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 पूछते हैं। हम्म।
तो हमारा यही कहना चाहते हैं कि हमारा ही भतीजा लगता है और उसी सरकारी स्कूल में पढ़कर आज पूरा bihar का नाम रोशन किया है।
हम्म। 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 हम्म।
तो मैं यही चाहना चाहता हूँ bihar के पब्लिक से और जितने भी भाई बंधु, अपने लड़का को भेजिए और जो मास्टर ताश देते हैं या नहीं देते हैं उनसे जाकर मिलिए कि हाँ जी हमारा लड़का गया है, आप क्या दिए हैं कि नहीं दिए हैं।
हम्म। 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 बहुत बढ़िया, बहुत।
मैं आपका से यही ऊपर तक ऊपर से ऊपर से गुजारिश करता हूँ कि इस, इस बात को आप ऊपर तक ले जाइए।
हमसे नहीं है, हम हमसे नहीं है, लोगों से बोलिए, हमसे काम कर, हमारे तो बहुत सारे लोग देख रहे होंगे। हाँ, बहुत बढ़िया। एक चीज़ तो मैं पहले भी बोल चुका हूँ, मेरा समझिए कि एक अभियान ही है कि जिस, जिस तरह से बच्चे को आप प्राइवेट स्कूल में टाई बेल्ट जूता पहना करके भेजते हैं, उस तरह से अगर सरकारी स्कूल में बच्चे को छोड़ने जाएं, उसको स्कूल तक पहुंचाएं और देखें कि हमारा बच्चा कब छुट्टी होगा तो घर आया कि नहीं आया, घर लेने जाएं, जिस तरह से लेने और पहुंचाने जाते हैं उस तरह से अगर सरकारी स्कूल में जाने लगे तो एक समय ज़रूर आया कि आपके सरकारी स्कूल में भी बढ़िया पढ़ाई होने लगेगा। जिस तरह से एक पंचायत में मैंने दिखलाया था कि वहाँ पर इस तरह से पढ़ाई हो रहा है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। आप देख रहे थे CKTV India news chitranjan kushwaha के साथ, हर्ष के साथ से, हर्ष के पूरे परिवार के साथ से। नमस्कार, जय हिंद।